नमस्कार, मैं हूं लता चौधरी और आप देख रहे हैं लाइव न्यूज नेटवर्क। छोटे स्कोर वाले रोमांचक मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने बाजी मार ली और आईपीएल के 11वें सीजन के सीधे फाइनल में जा पहुंची। चेन्नई ने पांच गेंदें शेष रहते आठ विकेट पर 140 रन बनाकर सनराइजर्स हैदराबाद को दो विकेट से मात दे दी। तारीफ करनी होगी फाफ डू प्लेसिस जो 42 गेंदों पर नाबाद सड़सठ रन बनाए, जिन्होंने सनराइजर्स के गेंदबाजों का जमकर सामना किया। आखिरी छह गेंदों में जब जीत के लिए छह रनों की दरकार थी, तब उन्होंने छक्का लगाकर टीम को जीत दिला दी। Man of the match du Plessis ने अपनी पारी में चार छक्के और पांच चौके लगाए। इसके साथ ही नौ IPL season में रिकॉर्ड सातवीं बार चेन्नई ने फाइनल में जगह बनाई। मुश्किल हालात में हरभजन सिंह दो रन बनाकर आउट हो गए। चेन्नई को 113 रनों पर आठवां झटका लगा। दीपक चाहर जो 10 रन बनाए, को कार्लोस ब्रेथवेट ने शानदार कैच लेकर लौटाया। गेंद संदीप शर्मा की थी। बानवे रनों पर टीम ने सातवां विकेट गंवाया। इससे पहले रविंद्र जडेजा जब तीन रन बनाकर खेल रहे थे, तभी संदीप शर्मा ने अपनी ही गेंद पर लपक लिया। चेन्नई का बासठ रनों के स्कोर पर छठा विकेट गिरा। राशिद खान की जबरदस्त गेंदबाजी के आगे ड्वेन ब्रावो सात भी फेल हुए। उनका कैच शिखर धवन ने लपका। सत्तावन रनों के स्कोर पर चेन्नई ने अपना पांचवां विकेट खो दिया। विकेटों के पतझड़ के बीच कप्तान महेंद्र सिंह धोनी नौ भी खुद को रोक नहीं पाए। उन्हें अफगानी लेग स्पिनर राशिद खान ने छकाया और बोल्ड कर दिया। उनतालीस रनों पर चेन्नई को चौथा झटका लगा। सुरेश रैना जो 22 रन पे थे, ने जमने की कोशिश की, लेकिन चौथे ओवर की तीसरी गेंद पर सिद्धार्थ कौल ने उन्हें बोल्ड कर चेन्नई को दूसरा झटका दिया। अगली गेंद पर अंबाती रायडू भी बच नहीं पाए और वह भी बोल्ड हो गए। 24 के स्कोर पर चेन्नई ने तीन विकेट खो दिए। इससे पहले मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स ने टॉस जीता और पहले सनराइजर्स हैदराबाद को बल्लेबाजी दी। चेन्नई ने अपनी टीम में एक बदलाव किया था। सैम बिलिंग्स के स्थान पर शेन वॉटसन की टीम में वापसी हुई थी। उधर हैदराबाद ने अपनी टीम में कोई बदलाव नहीं किया था।